Hello friends, it's me Manisha Singh. Welcome to my YouTube channel heybaby.
आज के वीडियो में मैं बताऊंगी कि हमें एक साल से छोटे बच्चे को ये आठ चीज़ भूल करके भी नहीं देना चाहिए। ये उनके हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। First, gripe water. बहुत से पेरेंट्स अपने न्यूबॉर्न को ग्राइप वाटर देना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे उन्हें गैस ना बने, पर शायद उनको पता नहीं होता है कि ग्राइप वाटर उनके बच्चे के हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। ग्राइप वाटर में एडेड sugar होता है, जो कि बच्चे के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता है। तो अगर आप भी अपने बच्चे को ग्राइप वाटर देते हैं तो प्लीज़ उसे अवॉइड करें। और अगर बच्चे को ज़्यादा कॉलिक या स्टमक पेन होता है तब भी आप ग्राइप वाटर देने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें। सेकंड, honey, जिसे हम हिंदी में शहद कहते हैं। एक साल से छोटे बच्चे को भूल करके भी honey नहीं देना चाहिए। honey में एक बैक्टीरिया ऐसा होता है जिससे बच्चे को बॉटुलिज्म नाम के बीमारी होने का खतरा होता है। सो प्लीज आप एक साल से कम के बच्चे को honey देना अवॉइड करें। थर्ड, एनिमल मिल्क। बच्चे को काउ, बफेलो, गोट या कोई भी एनिमल मिल्क एक साल से कम के बच्चे को ना दें, क्योंकि एनिमल मिल्क में कुछ ऐसे फैट होते हैं जिसे बच्चा इजीली डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, क्योंकि उनका डाइजेस्टिव सिस्टम अभी स्ट्रांग नहीं होता है, वो डेवलपिंग स्टेज में होता है। तो आप भूल करके भी कोई भी एनिमल मिल्क बच्चे को ना दें। आपका ब्रेस्ट मिल्क ही बच्चे के लिए सफिशिएंट होता है उनके सारे नीड को फुलफिल करने के लिए। थर्ड, बिस्किट। कुछ पेरेंट्स बच्चे को सिक्स मंथ के बाद बिस्किट खिलाना स्टार्ट कर देते हैं, बट ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि बिस्किट में sugar ऐड होता है जो कि बच्चे के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। और कई बिस्किट में मैदा भी होता है जो बच्चे के डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो आप एक साल से छोटे बच्चे को बिस्किट देना अवॉइड करें। Fourth and fifth, salt and sugar. नमक और चीनी एक साल से कम के बच्चे को भूल करके भी नहीं देना चाहिए, because sugar में कुछ ऐसे केमिकल होते हैं जो बच्चे के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है और उनके डेवलप हो रहे किडनी के लिए भी अच्छा नहीं माना जाता है। और Salt भी बच्चे को देना अवॉइड करें, because एक साल से छोटे बच्चे के बॉडी को एक ग्राम Salt की जरूरत होती है।
जो कि उन्हें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स से फुलफिल हो जाती है। सिक्स्थ, पैकेट जूसेस। एक साल से छोटे बच्चे को भूल करके भी पैकेट जूसेस अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि पैकेट फूड्स या जूसेस में प्रिजर्वेटिव्स मिलाए जाते हैं जो कि बच्चे के हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है और इसमें sugar कंटेंट भी होता है जो बच्चे के डेवलप हो रहे किडनी के लिए भी अच्छा नहीं माना जाता है। वैसे तो बच्चे को घर का बना हुआ प्योर फ्रूट्स जूस भी देना अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इसमें फाइबर नहीं होता है, बेबी को पूरा न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता है। या तो आप बच्चे को डायरेक्ट फ्रूट्स दें या उसका फ्रूट प्यूरी बना करके दें, ये बच्चे के लिए काफी फायदेमंद होता है।
होप करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल heybaby को सब्सक्राइब करें।